Hello everyone, good evening, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये शाम का वक्त है और हम लोग गए हुए थे बाहर। तो जैसे कि ब्लाउज़ मैंने दिया था स्टिच करने के लिए, तो वो मैंने लिया, साथ ही साथ कुछ मुझे चूड़ियाँ लेनी थी तो वो लिया। और यहाँ पास मैं देख रही थी बच्चों के लिए ना येलो ड्रेस। एक शॉप में हमने गए तो वहाँ मतलब मिल ही नहीं रहे थे, ख़ास करना मयंक के लिए बहुत मुश्किल, आ, क्योंकि जैसे हमें चाहिए था वैसे मिल नहीं रहे थे। अजीब अजीब से कलर, अजीब अजीब से कपड़े जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहे थे। फिर दूसरे शॉप में आए तो यहाँ पास मैं देख रही थी कुर्ती एक येलो कलर की और प्लाजो है, पर कुर्ती यहाँ पर चेक कर रही थी क्योंकि बच्चे, बच्चों को ना थोड़ा सा आ, जो एक्स्ट्रा स्मॉल होता है उस साइज़ चाहिए, वैसे ना कपड़े मिल ही नहीं रहे थे आपको, सब मीडियम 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 में ही मिल रहे थे। पर मैंने एक ले लिया, मैं उसको घर चल के ना उसको मतलब टाइट कर दूँगी, जितनी फिटिंग की मैं सिलाई कर दूँगी, क्योंकि बच्चों के साइज़ के कपड़े बहुत ही कम मिलते हैं। मतलब लंबाई तो अच्छी मिल जाती है मगर जो चौड़ाई बहुत ही ज़्यादा रहती है। इसके बाद हम लोग बाज़ार से आए थे नौ बजे, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि आठ बज के चालीस मिनट का टाइम हो गया था। बहुत सारी चीज़ें हुई, आ, लिया दिया जो भी ख़रीदना वरीदना था, पर क्या है कि वीडियो हर जगह मैं नहीं बना पाई। फिर इसके बाद अब मैं आ गई हूँ, जैसे कि घर आप लोगों ने टाइम देखा ही, तो अब फटाफट से ना दाल मैं रख देती हूँ बनने के लिए। और यहाँ पास मैं पानी पी रही थी ना जल्दी जल्दी में, और फटाफट से खाना भी बनाना था। तो सबसे पहले मैं दाल रखूँगी, आटा लगाऊँगी अभी, और दाल मैंने मतलब भिगो के रख दिया है, साथ ही साथ मैं तड़का भी लगा दूँगी, तड़का बाद में नहीं लगाने वाली, लगे हाथ ना तड़का लगा दूँगी पहले, फिर दाल मतलब साथ ही साथ बन जाएगी। तो जल्दी जल्दी से लगी थी क्योंकि टाइम से खाना पीना हो जाएगा, फिर बच्चों के स्कूल सुबह, तो फिर बहुत ज़्यादा लेट हो जाएंगे। तो यहाँ पास ना बस प्याज कट कट कर रही थी और बच्चों को भी कुछ बोलने वाली हूँ, धीरे धीरे वो भी काम कर रहे थे। थोड़ा सा कैमरा लगा देती हूँ तो बच्चे साइड में हट जाते हैं ना, सारी हेल्प मतलब बच्चे पीछे से थोड़ा बहुत हेल्प करते रहते हैं। तो चलिए जैसे कि बताया कि साथ में तड़का ही लगा दूँगी। यहाँ पास बातें भी चल रही थी कुछ मार्केट की, कि क्या मतलब कुछ लेके आना था। मतलब ऐसा होता है ना कि कभी कभी कोई चीज़ें मिलती नहीं है और वो कभी जब लेना होता है, जब नहीं लेना होता तो वही सारी चीज़ें मार्केट में दिखती ही दिखती है। तो चलिए कोई बात नहीं, थोड़ी बहुत चीज़ें जो भी लेना था हमें तो ले लिया, ज़्यादा कुछ नहीं लेना था। अभी मैं से मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि जो मतलब ज़रूरी क्या क्या था, खासकर मेरी ब्लाउज़ थी सिलने के लिए, तो वो मैं लेके आ गई और थोड़ा बहुत और सामान लेके आना था। इसके बाद मैंने कपड़ा वपड़ा चेंज कर लिया था, क्योंकि नए कपड़े पहन लो ना तो उसमें थोड़ा सा काम जल्दी जल्दी से नहीं होता है, जो आप डेली वाले कपड़े से पहन सकते हो, कंफर्टेबल रहते हैं। और वैसे भी जो मेरे पास कुर्तियाँ हैं मैं पहनती हूँ तीन चार ना, ये बहुत ज़्यादा मुझे कंफर्टेबल लगती हैं। एक ये हो गई, एक महरून कलर की है, और ये ख़ास करने कुर्तियाँ मुझे ना अच्छी लगती हैं। पहनने के बाद मतलब ऐसा लगता है कि हाँ मुझे मतलब मेरे लिए सही है। और बाकी कुछ कपड़े ऐसे हैं ना मैं बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं रहती हूँ। तो चलिए यहाँ पास मैं जल्दी जल्दी से खाना पीना खिला के बर्तन सर्तन धुल, सॉरी बर्तन मैंने साथ नहीं धुला था, लेट हो गए थे खाना पीना खाते हुए। तो बर्तन फ़िलहाल मेरे अभी रखे हुए हैं तो मैंने मतलब बर्तन इकट्ठा कर दिया है, साथ ही साथ पूरा प्लेटफार्म क्लीन कर दिया, जैसे कि अभी आप लोगों ने देख सकते हैं। और यहाँ पास मैं सबके लिए ना दूध रख रही थी, खासकर मयंक के लिए हो गया, दही भी जमाना था, दही भी बिल्कुल भी ख़त्म हो गया था और साथ में इनके लिए। तो अब देखते हैं, बर्तन धोने का मन नहीं था, करीब ना ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हो गया था। और खाना पीना खाते टाइम फिर सब मतलब पूरा जितना काम था करते टाइम आ, मैं सोच रही थी सुबह जल्दी उठूँगी और जल्दी से ना सुबह सुबह धो लूँगी तो इसलिए मैंने बर्तन छोड़ दिया थक भी गई थी। बाज़ार में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। मैंने जहाँ ब्लाउज़ दिया था स्टिच करने के लिए ना तो वो मतलब कहीं और भेजते हैं सिलने के लिए। तो आया ही नहीं था मुझे ना करीब एक घंटे के एक घंटे तो उनके शॉप में खड़ा रहना पड़ा। और किसी चीज़ का वेट करो ना तो बहुत ज़्यादा थकान होती है।
एंड गुड मॉर्निंग। तो अभी सुबह का वक्त हो चुका है सात बज के तीस मिनट का और भी गई थी बच्चों को जस्ट छोड़ने के लिए तो उनको बैठा के आई हूँ ऑटो में। अब चलते हैं घर और कल रात के बर्तन रखे हुए हैं। कल रात के बर्तन नहीं धुल पाई थी, जैसे कि ब्लॉग में आप लोगों ने देखा ही होगा। आ, बिल्कुल मन नहीं कर रहा था ना तो रख दिया था। फिर सुबह वक्त ही नहीं लगा है, नाश्ता पानी सब इसी में ना टाइम चला गया। तो अब चलते हैं फटाफट से बर्तन धुलेंगे और <coughs> सॉरी फिर रखेंगे नाश्ता सब्ज़ी बनने के लिए। आटा वाटा मैंने साथ में सबके लिए ना गूँथ लिया था। तो चलिए बने रहिए ब्लॉग में, चलते हैं फटाफट से जो काम है किचन के वो निपटाते हैं। और आज ना बहुत सारी पैकिंग भी करनी है। कल गए थे मार्केट, जो भी थोड़ा बहुत सामान लाना था ना वो सब लेके आ गए हैं और बस रह गया सामान पैक करने के लिए। तो चलिए पहुंचते हैं घर जल्दी से और फिर मिलते हैं।
तो चलिए बच्चों को छोड़ के आने के बाद अब मैं लग गई थी ना ये सारा आ, मतलब पूरा समेटने में। पूरा काम तो मैंने कर लिया जैसे देख सकते हैं बस पोछा लगाना लास्ट में अभी रह गया है। झाड़ू लगाया पूरा बिस्तर मैंने ठीक किया सारी जगह और सारा सभी रूमों के बिस्तर उस्तर इकट्ठा किए हैं। अब रह गया लास्ट में सबसे पहले लास्ट में हाँ मैं पोछा लगा लेती हूँ। कब बर्तन वर्तन किचन के ना पूरा काम कंप्लीट हो चुका है। जल्दी जल्दी से कंप्लीट किया क्योंकि जो रूम में दो दिन तीन दिन से कपड़े पड़े हुए हैं उनको मुझे आज समेटना है क्योंकि डेली का डेली ये काम फिर मेरा बढ़ता जाएगा। तो इसीलिए मैंने जल्दी जल्दी से काम निपटा लिए हैं। कैमरे में शूट करने लगो ना तो फिर आ, काम थोड़ा सा लेट होता है। अगर ईज़िली बिना कैमरे के काम करते हैं तो बहुत जल्दी हो जाता है। बाहर हमने कर दिया था धुलाई पूरा आ, तो बाहर का पोछा लगाने का कोई टेंशन ही नहीं है। बस रह गया थोड़ा सा डस्टिंग तो जल्दी जल्दी से मार देती हूँ हल्का हल्का। ज़्यादा तो नहीं था बट थोड़ा बहुत धूल वूल जम गई थी। तो चलिए जल्दी जल्दी से हाथ मार देते हैं और इधर साथ साथ में अभी टेबल रह गई कांच वाली और किचन का फ़िलहाल कुछ नहीं करने वाली क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम नहीं है। पैकिंग भी करना है, थोड़े बहुत कपड़े भी मुझे अभी टाइट करने थे तो वो भी हैं। बहुत सारा काम हो जाता है कहीं आने जाने में। वैसे तो कपड़े हम जो न्यू होते हैं वो पहनते नहीं हैं डेली, तो जो डेली वाले कपड़े होते हैं वो उनको कोई आवश्यकता नहीं पड़ती। मगर जब कहीं जाना आना होता ना, जब सारी चीज़ें याद आती हैं कि अभी ये काम करना है, ये काम बाकी है। तो जब कहीं जाना होता तभी सारी चीज़ों का याद आती है, जैसे कि मैंने बताया।
एवरीवन गुड मॉर्निंग। तो अभी जैसे कि करीब वक्त हो चुका है दस बजे के आसपास का और दस बजने वाले हैं, दस अभी नहीं बजे हैं और आज गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो चलिए झाड़ू पोछा हो गया है, बर्तन सर्तन किचन का पूरा काम कंप्लीट हो गया है, किचन उचन मैंने क्लीन कर लिया है। बस मैं थोड़ा सा ना डस्टिंग कर रही थी, बाकी के काम तो झाड़ू में पोछा वोछा लगा लिया है, डस्टिंग रह गई थी तो अब मैं लगा रही हूँ। हॉल की हो गई है, अभी यहाँ के बच्चों के रूम की, इसके बाद रूम का है। तो बेडरूम बेडरूम में भी सॉरी कपड़े पड़े हुए हैं, जैसे कि अभी आप लोग देखा पैक करने के लिए। तो चलते हैं, पूरा काम कंप्लीट हो गया है। एक आधे एक घंटे का जो भी काम टाइम लगने वाला है ना, तो सारे कपड़े मैं फ़िलहाल पैक कर देती हूँ। बच्चों के कपड़े मैं ना उठा के यहाँ पास अभी फ़िलहाल पैक करके रख दी हूँ और एक के एक के मैं अपने रूम में लेके गई हूँ, मैं कि मैं अपने का बैग में पैक कर लूँगी और परी के कपड़े ना अलग से अलग अलग बैग में पैक कर देती हूँ। तो मतलब थोड़े बहुत यहाँ मैंने निकाल के रख दिए हैं, बाकी के कपड़े जो कल प्रेस हुए थे तो सारे वहीं रखे हुए हैं। तो चलिए ये वाला काम ख़त्म कर लेती हूँ, नहीं तो अभी जैसे ये काम थोड़ा सा जल्दी हो गया है, अभी दस बजे के मतलब पूरा घर का काम कंप्लीट हो गया है। एक घंटे का टाइम दे देती हूँ, तो जो चुट पुट कुछ सामान रखना है, कुछ पैक करना है, तो ये वाला काम ख़त्म करती हूँ। तो चलिए बने रहिए ब्लॉग में आप लोग, फटाफट से डस्टिंग कर लेती हूँ और फिर करते हैं।
तो चलिए इसके बाद जैसे कि बताया कि पूरा घर का काम कंप्लीट, अभी वाला काम रहेगा बस, इसके बाद फिर रह जाएगा नहाना, फिर वही दोपहर का खाना बनाना। तो यहाँ पास मैं सारे कपड़े ना बच्चों के अलग अलग करके डाल रही हूँ, मतलब एक एक सेट जो कपड़े हैं तो उनको एक एक बैग में करके डाल दूँगी, ताकि एक ही बैग निकालो और पहनने के लिए सारे सारे कपड़े ना मतलब फैले ना। तो पहले से ही सारी चीज़ें ना मैं व्यवस्थित करके जाऊँगी कि मतलब जो जो कपड़े निकालने हैं बस वो वाला थैला निकाल लो, बाकी के सारे कपड़े ना वैसे के वैसे ही रखे रहेंगे, ख़राब भी नहीं होंगे। वैसे भी मैं घर जाके ना कुछ कपड़े अलमारी में सेट कर दूँगी, तो इतना ज़्यादा कपड़ा इसमें भारी ट्रॉली में रहेंगे नहीं, तो ईज़िली निकालते रखते बन जाएगा। तो चलिए जैसे कि बताया कि बस एक एक बैग में तो सबका set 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 by set ना कपड़े मैं रख दूँगी। शर्ट पैंट का सेट हो गया, कुर्ते पैजामे का सेट हो गया, तो इनको ना ईज़िली मिलेंगे नहीं। और जो डेली वाले कपड़े हैं खासकर मयंक के, तो उनको मैं ऐसे ही रख देने वाली हूँ। बस उनको जाके निकाल के घर में मैं टब टोकरी आ रखी है तो रूम में, तो उन्हीं में मैं सेट कर दूँगी, तो बच्चों के कपड़े सारे सेट हो जाएंगे। तो यहाँ पास मैंने सारे जैसे कि देख सकते हैं ट्रॉली में जमा दिए हैं, बस रह गए हैं कुर्तियाँ परी की, तो इनको भी मैं ना बैग में डाल डाल के सारी रख रही हूँ। सबका मतलब दो दो तीन तीन कुर्ती एक साथ करके सेट करके रख दूँगी। बस जो निकालना होगा तो अपना इसलिए एक एक करके निकालते जाएंगे, क्योंकि कुर्तियाँ तो ज़्यादा गांव में यूज होती हैं।
इसलिए इसके बाद सारे कपड़े मैं डाल देती हूँ, जीन्स ऐसे ही रख देने वाली हूँ। बाकी एक प्लाजो हो गया, एक कुर्ती हो गई, एक, एक दोनों एक सेट है, तो इनको मैंने सेट करके रख दिया है। अब लेके चलते हैं इनको ना परी के रूम में रख देंगे, तो अपना ना अपने बैग में सारे कपड़े डाल लेगी, तो वो अपने से ना कपड़ा थोड़ा अपना ना सामान पैक कर लेती है। यहाँ पास मैं दिखा रही हूँ जिस लड़की की शादी है उनके लिए मैं ना साड़ी लेके आई थी, तो वो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि कैसी है। और उस दिन वैसे भी आप लोग देखे थे व्लॉग में, पर ये हरी कलर की साड़ी जैसे इसका कंट्रास्ट ब्लाउज है रेड कलर का, तो अच्छी लग रही थी। मतलब न्यू जिसकी न्यू शादी होती है ना तो उसके अनुसार मैंने लिया था। और मतलब प्लेन ना लेके थोड़ा सा वर्क वाली, क्योंकि जो मतलब नई नई शादी होती है थोड़ा सा अच्छी लगती है पहनने में। इसी के सेट मैंने चूड़ियाँ ले ली, बाकी का पूरा श्रृंगार ले लिया। इसमें जितने का श्रृंगार होता है, काजल बिंदी और मतलब जितना भी श्रृंगार होता है ना, मैंने सारा ले लिया है। और बस अभी थोड़ा बहुत कुछ रह गया है, जैसे कि हमारे यहाँ पाँव पूजते हैं तो उसके लिए तो उसके लिए गाँव चलेंगे तो वहाँ से ख़रीदेंगे, तो फिर मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊँगी कि मैंने पाँव मतलब पूजने के लिए क्या लिया, क्योंकि उसके लिए गोल्ड या सिल्वर लेनी पड़ेगी, ऐसे तो कुछ ले नहीं सकते हैं। तो गोल्ड और सिल्वर हम जब लेंगे अपने गाँव के ही, मतलब यहाँ यहाँ अपने गाँव के सोनार होता है तो वहाँ से ही लेंगे, क्योंकि वहाँ से है, क्योंकि सही रहता है, जिनको हम जानते हैं सोना चांदी ना वहीं से लेना चाहिए। तो जो भी हम लेंगे बाद में आप लोगों को ज़रूर दिखाएंगे। साड़ी हमने दिखा दिया, सारा श्रृंगार का सामान था, तो ये हो गया उनका अलग ही, उनको पैक कर लूँगी फ़िलहाल अभी। इसके बाद दोपहर के खाने में सीधे मिल रही हूँ। तो यहाँ पास बन चुकी है दाल, अभी थोड़ा सा बाकी है। ये कच्चे वाले आम है, इनको हमने छील के काट लिया है, दाल में डाल दूँगी। इस इस पर ना सिर्फ एक विसिल लगाना है, ज़्यादा नहीं, और आम अच्छे से गल जाते हैं एक विसिल हमें। और दूसरे साइड हमने रख दिया है चावल बनने के लिए। तो बड़ा वाला कुकर आज निकाल के रखी हूँ, भैया आए हुए हैं, सुबह आए हैं और अभी शाम को चले जाएंगे, कुछ काम था तो इसलिए तो चावल मैंने बड़े वाले कुकर में रख दिया है। करीब दो बजे का टाइम था। अब फटाफट से सब लोग बैठे हुए हैं, तो अब लगा दें जल्दी जल्दी से सबके लिए खाना। तो पहले सलाद में जल्दी से ना कट कर लेती हूँ, तब तक में चावल बन गया और साथ में हो जाएगा दही। दही हमने दिया भर है, दिया मतलब निकाल के खाने को दिया, मुझे याद ही नहीं था कि मैंने दाल में आम डाल दिया। आम वैसे भी दाल खट्टी हो जाती है, दही की ज़रूरत नहीं पड़ती, पर मैंने धोखे से ना फिर दे दिया था। तो चलिए यहाँ पर जल्दी जल्दी से सलाद कट कर लेती हूँ। बच्चे भी स्कूल से आ ही चुके थे, क्योंकि वो भी दो बजे के आ जाते हैं, इसीलिए अब मैं सबको ना, सब लोग बैठ के चारों लोगों लोग खाना खा लेंगे। और बस ऐसा कुछ सुबह से बहुत बिजी हो जाता है, जब कहीं जाने आने का होता है ना तो घर का भी काम हो जाता है, साथ साथ पैकिंग का भी काम हो जाता है, बाहर मार्केट का भी, तो थोड़ा सा ना बिजी हो जाता है। और ख़ुद को ही करना है, बाहर जाना है, बाहर का काम खुद को ही करना है और फिर घर का भी करना है, तो थोड़ा सा ना भाग दौड़ वाला काम हो जाता है। तो चलिए को, कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी से सलाद कट करते हैं। यहाँ पास मैंने कट कर लिया, साथ में थोड़ा सा ग्रेप्स रख दिया है सलाद के साथ। और अब लगा देते हैं खाना। तो खाने में जैसे कि बताया, दही तो मैंने दे दिया था सबको, पर दही फिर किसी ने खाया नहीं कि दाल में मैं आम डाल दी थी। सब्जी मैंने एक कटोरी में रख दिया है, जिसको चाहिए तो वो ले लेंगे, जिसको नहीं चाहिए तो नहीं। चावल, दाल, रोटी, सब्जी, रोटी नहीं है, सब्जी है, साथ में है दही और यहाँ पास गरम गरम चावल। अभी जैसे अभी मैंने ही बनाया है तो करीब इसको पाँच मिनट कुकर गैस बंद किए हो गए, तो गरम गरम था, अच्छा भी लगता है खाने में। तो चलिए जल्दी से सर्व करते हैं खाना और फिर वही बर्तन सर्तन किचन उचन क्लीन करना। और इसके बाद मैं सीधे मिल रही हूँ आप लोगों से रात के खाने में। तो रात के खाने में आज थोड़ा सा ना कुछ अटपटा सा बन रहा था ना, तो भिंडी ज़्यादा थी ना, तो थोड़ा सा आलू की थोड़ा सा आलू डाल के बना लूँ, तो थोड़ा सा अलग प्रकार में ट्विस्ट देती हूँ मैं। इस मतलब सब्ज़ी बचपन में मैं, मैं मतलब मम्मी कभी कभी मेरी बनाती थी, तो मैंने सोचा चलो आज मैं भी ऐसी ही बनाती हूँ, आलू में भिंडी डाल के ग्रेवी वाली सब्ज़ी, मतलब सूखी नहीं पानी वाली सब्ज़ी करके बनाना है। तो अच्छी बनी थी क्योंकि वैसे भी भिंडी की सब्ज़ी बच्चों को पसंद है, मगर ऐसी मैंने बनाई हल्की गाढ़ मतलब गाढ़ी।